Hello student, welcome back to Krishna Technical Pathshala. Myself SuneelBhardwaj, I am the faculty of physics. Today I will discuss with you MCQ based question. Apply physics 1 के आज मैं एक प्रैक्टिस सेट कराने जा रहा हूँ जिसमें MCQ based question है, उनका सोल्यूशन आपके सामने रहेगा और आप भी मेरे साथ में प्रैक्टिस करिए। कृष्णा टेक्निकल पाठशाला ऐप को आप प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं और वहाँ से आप डिफरेंट टाइप्स के कोर्सेज आप परचेज कर सकते हैं। तो आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ बेटा, अप्लाई फिजिक्स 1 को मैंने ही पढ़ाया है, साथ में अप्लाई फिजिक्स 2 भी मैं आपको पढ़ाऊँगा और आपके जितने भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन हैं उन सभी के को आपके साथ में आपको प्रैक्टिस भी हम कराएंगे और उनके पीडीएफ भी हम आपको अवेलेबल कराएंगे। तो चलिए हम अपने क्वेश्चनों को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट बड़ा ही इम्पोर्टेंट है। ये कहता है a boy pushes a toy box 2.0 metre along the floor by means of a force of 10 newton directed downward at an angle of 60 degree to the horizontal. The work done by the boy is. तो ये कहता है आपको सबसे पहले आपको क्या पता होना चाहिए, आपको पता होना चाहिए कि हमारा वर्क डन क्या होता है। तो वर्क जो हमारे पास में रहता है वो रहता है हमारे पास में फोर्स, फोर्स इनटू में डिस्प्लेसमेंट, ये हमारे पास में है। तो आपको गिवन क्या क्या चीज़ है बेटा, गिवन है आपको, गिवन में आपको दे दिया है हमारे पास में डिस्टेंस दे दी है एस, एस कितनी है हमारे पास में 2 मीटर हमारे पास में एस होगी। फोर्स कितना हो गया, फोर्स हमारे पास में हो गया 10 न्यूटन, ये हमारे पास में है। और थीटा, थीटा हमारे पास में क्या है, 60 डिग्री है। ये, ये हमारे पास में क्या चीज़ है, ये गिवन है। तो अब आपको पता है कि हमें फॉर्मूला लगा के बिल्कुल इसको सॉल्व करना है। This is the simplest form. आप सॉल्व करिए हमारे साथ में, साथ ही कमेंट बताइए कि इसका आंसर क्या आता है। देखिए सिंपल फॉर्मूला हमारे पास में वर्क डन का जो फॉर्मूला है वो है हमारे पास में W equal to F dot S. अगर इसको आप खोलोगे तो F S cos, cos theta. तो हम W की मुझे वैल्यू निकालनी है, तो W is equal to हमारे पास में फोर्स कितना है टेन, 10 न्यूटन है, इनटू में डिस्प्लेसमेंट क्या है हमारे पास में 2, इनटू में कॉस 60, क्या है हमारे पास में, कॉस सिक्सटी। कॉस सिक्सटी की वैल्यू आपको पता है वन बाई टू होती है, तो ये आ गया ten into two into one by two, two से ये टू कैंसिल आउट हो गया, आंसर आ गया हमारे पास में टेन जूल। तो ऑप्शन ए इज करेक्ट। क्या चीज़ है हमारे पास में, ऑप्शन ए इज क्या है हमारे पास में, करेक्ट आंसर है इस क्वेश्चन का। आ गया आप सभी का, सभी का यही टेन जूल इसका आंसर हुआ है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट कहता है the work performed on an object does not depend upon. ये कहता है कि मैंने आपको जब डेफिनेशन बताई थी, मैंने कहा था कि हमारे पास में वर्क जो रहता है, क्या चीज़ है हमारे पास में, वर्क की मैं बात करता हूँ, वर्क तो डब्लू हमारे पास में क्या रहता है, एफ इंटू में एफ डॉट डी एस, ठीक है, या एस हो गया, ठीक है। तो हमारे पास में वर्क टोटली, मैंने कहा था वर्क इज इक्वल टू क्या है, एफ इंटू में S. It means the work is depend on two factor here, force and displacement. किस किस पे डिपेंड करता है, फोर्स एंड डिस्प्लेसमेंट पर ये करेक्ट डिपेंड करता है। तो ऑप्शन ए देखिए, डिस्प्लेसमेंट, इसका मतलब हमारे पास में क्या चीज़ है, हमारे पास में डिस्प्लेसमेंट पे क्या कर रहा है, डिपेंड कर रहा है। तो ये कह रहा है नॉट डिपेंड, तो ये हमारे पास में इसका आंसर नहीं है। फोर्स अप्लाइड, ये फोर्स पे भी डिपेंड करता है, ये भी हमारा इसका आंसर नहीं है। ये कहता है angle at which the force applied to the displacement, ये भी बिल्कुल वो है। तो डब्लू बराबर क्या हो गया, एफ एस क्या था, कॉस थीटा, तो थीटा पे भी डिपेंड करता है। तो ये जो इसका करेक्ट आंसर है, D is the correct answer, क्योंकि initial velocity of the object, तो work does work done does not depend on the initial velocity of the object. तो option D is correct here. Next question देखिएगा बेटा, नेक्स्ट क्वेश्चन में कह दिया है which of the following is equal with newton metre. इसमें से वो कह रहा है कि न्यूटन मीटर किसके इक्वल है, किसके इक्वल है। आपको पता है, सबसे पहले बात मैं करता हूँ, यहाँ पर देखिए वर्क की मैं बात कर रहा हूँ। वर्क हमारे पास में क्या हो गया, फोर्स इनटू में डिस्टेंस होगी। तो अगर मैं बात करता हूँ इसके केस में फोर्स, इसको किस में करते हैं, न्यूटन में, और ये हमारे पास में क्या रहता है, मीटर हो गया। तो न्यूटन मीटर क्या हो गया, जूल हो गया। क्या हो गया, जूल। क्या है, जूल इज इक्वल टू क्या हो गया, न्यूटन मीटर। तो ऑप्शन नंबर वन ही करेक्ट है। हॉर्स पावर क्या चीज़ है, हॉर्स पावर हमारे पास में पावर की क्या है, एक यूनिट है, वोट भी पावर की यूनिट है। और पास्कल क्या चीज़ है, पास्कल प्रेशर होता है, क्योंकि हमारे पास में जो प्रेशर है, किसकी मैं बात कर रहा हूँ, प्रेशर क्या होता है, फोर्स अपॉन में एरिया। तो ये है हमारे पास में newton per metre square, this is not a correct, तो joule is the correct option here.
अगला क्वेश्चन देखिए, ये बड़ा ही सिंपल क्वेश्चन है और बड़ा ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। तो इस क्वेश्चन को देखने से पहले आपको पता होना चाहिए कि हमें क्या-क्या करना चाहिए। ये कहता है अ मास ऑफ टू के जी, हमारे पास में एक मास है, क्या चीज़ है, टू के जी का एक मास है, is moving along a circular path of radius one metre. ये कहता है कि कोई हमारे पास में देखिए सिंपल कह रहा है कि ये इस तरीके से कोई एक सर्कल है, ठीक है, और यहाँ कोई ऑब्जेक्ट है जिसका मास क्या चीज़ है, टू किलोग्राम है, ये कह रहा है। तो ये इसका this is the centre point, तो ये जो सेंटर पॉइंट है ये, ये क्या चीज़ है, वन मीटर है। क्या चीज़ है, one metre. One metre is the radius of the circular path. If the mass of mass moves with three hundred revolution per minute, तो इसमें क्या कर रहा है कि एक मिनट में वो थ्री हंड्रेड रिवॉल्यूशन मूव करता है। इस तरीके से ये कितने करता है, थ्री हंड्रेड, एक मिनट के अंदर ये थ्री हंड्रेड रिवॉल्यूशन करता है। तो वो its kinetic energy would be, तो उसकी काइनेटिक एनर्जी क्या रहेगी। तो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए, क्योंकि मैंने आपको कराया एक रिलेशन कराया था, आपको पता है we know, we know that, आपको पता है v equal to R omega, आपने ये हमारे साथ में की हुई है, और v equal to R into में टू पाई न्यू। न्यू क्या चीज़ थी हमारे पास में बेटा, मैंने कही थी ये थी फ्रीक्वेंसी। क्या चीज़ थी, फ्रीक्वेंसी। तो ये रिलेशन हो गया, आर क्या होगी रेडियस और v क्या होगी वेलोसिटी। तो इसी रिलेशन का हम यूज करके इसको सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन बिल्कुल आपके सामने है, बड़ा ही सिंपल है। सबसे पहले आप v निकाल लीजिए और काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला क्या होता है वो आप सभी जानते ही हैं। तो काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला मैं यहाँ लिख देता हूँ कि हमारे पास में जो काइनेटिक एनर्जी है, क्या चीज़ है, काइनेटिक एनर्जी है, वो फॉर्मूला होता है one by two M V square. क्या चीज़ है, one by two M V square is the kinetic formula. और वी बराबर हमारे पास में क्या हो गया, वी बराबर हो गया R into two pi nu. अब न्यू निकालता हूँ, न्यू क्या चीज़ है, फ्रिक्वेंसी। फ्रिक्वेंसी अब ओमेगा, ओमेगा क्या चीज़ है हमारे पास में, ओमेगा रहती है हमारे पास में, ये हमारे पास में फ्रिक्वेंसी थी ओमेगा, ठीक है। ओमेगा किसके बराबर थी, ओमेगा थी बेटा टू पाई न्यू के बराबर थी। क्या थी, टू पाई न्यू के बराबर, ये हमारे पास में है। तो अगर मैं फ्रिक्वेंसी की मैं बात करता हूँ, किसकी मैं बात करता हूँ, फ्रिक्वेंसी की मैं बात करता हूँ, और फ्रिक्वेंसी हमारे पास में क्या हो जाती है, we calculate कर लीजिए, वी क्या हो गया थ्री हंड्रेड revolution per minute. तो इससे ये कैंसिल आउट हो गया, कितना बार गया, फाइव बार गया, कितना बार हो गया, फाइव। तो आप देखिए इसको बड़ा ही सिंपल हो गया ना, वी हमारे पास में कितना आ गया, फाइव आ गया। तो हमारे पास में वी की वैल्यू क्या आई थी, वी की जो वैल्यू आई है, वी की वैल्यू आई है टू पाई इंटू में फाइव। तो v equal to क्या हो गया, टेन पाई हमारे आंसर आ गया। ठीक है, क्या आ गया, टेन पाई हमारा क्या आ गया, आंसर आ गया। किसका आंसर आ गया, v की वैल्यू निकल गई। तो टेन पाई हमारे पास में v है, तो v की वैल्यू क्या होगी भाई साहब, टेन पाई हमारे पास में इसकी करेक्ट वैल्यू होगी। काइनेटिक एनर्जी क्या होगी, काइनेटिक एनर्जी हमारे पास में है, काइनेटिक एनर्जी होगी one, one by two into में, अगर मैं बात करता हूँ कितना, टू के जी इन टू में, और ये है हमारे पास में टेन पाई का होल स्क्वायर, इससे ये कैंसिल आउट हो गया। तो काइनेटिक एनर्जी किसके बराबर आ गई, हंड्रेड पाई स्क्वायर के। This is the correct answer, B is the correct answer. इस तरीके से आपको ये सॉल्व करना है, आ गया होगा समझ में, बिल्कुल सिंपलेस्ट फॉर्म है। एक बार और मैं इसको रिपीट कर देता हूँ कि किस तरीके से मैंने इसको किया है। आपको कुछ नहीं करना, आपको सबसे पहले रिलेशन है, मैं यहाँ फॉर्मूले आपके साथ में डिस्कस कर देता हूँ कि हमारे पास में कौन-कौन से फॉर्मूले मैं यहाँ पे यूज कर रहा हूँ। सबसे पहले बेटा आपको काइनेटिक एनर्जी के बारे में पता होना चाहिए, one by two M V square, और वी का एक रिलेशन होता है आर ओमेगा, और ओमेगा का एक रिलेशन होता है टू पाई न्यू। क्या हो गया, टू पाई न्यू, हमारे पास में ये रिलेशन आ गया। और न्यू हमारे पास में इस तरीके से आप निकाल सकते हो एंगुलर रिवॉल्यूशन, और वी जब आप निकालोगे थ्री हंड्रेड रिवॉल्यूशन हो गए इसके, और इसको सिक्सटी से क्या कर दोगे, डिवाइड कर दोगे, तो ये फॉर्मूला हमारे पास में यूज हो जाएगा। तो इसका ऑप्शन क्या रहेगा, hundred pi square is the correct answer. एक और क्वेश्चन आ गया है, बड़ा ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। ये कहता है two bodies of masses M one and M two, दो बॉडी हैं जिनके मासेज क्या चीज़ हैं, एम वन और एम टू हैं, have equal kinetic energy, what is the ratio of linear momentum. सबसे पहले आपको पता है, देखिए कोई भी हमारे पास में ये दो बॉडी हैं, एक हमारे पास में बॉडी ये हो गई, दूसरी बॉडी ये हो गई, तो वन बॉडी है, इसका मास एम वन हो गया बेटा, इसका मास एम टू हो गया। ये कहता है काइनेटिक एनर्जी के वन बराबर K two both are same. यहाँ पर काइनेटिक एनर्जी क्या हो रही है, दोनों की सेम हो रही है। तो यहीं से हम अपने क्वेश्चन को स्टार्ट करते हैं। तो हमारा क्वेश्चन क्या है, हमारा क्वेश्चन रहेगा कि काइनेटिक एनर्जी क्या है, बहुत ही सेम। तो देखिए, तो के वन बराबर क्या आ गया बेटा, के टू आ गया। तो के वन क्या होती है, हाफ M one V one square is equal to half M two V two square. तो देखिए हाफ वन बाई टू से one by two cancel out हो जाएगा, तो यहाँ से वी वन स्क्वायर अपॉन में V two square is equal to क्या आएगा, एम टू ओवर में एम वन हमारे पास में आ जाएगा। क्या आ जाएगा, एम टू ओवर में एम वन हमारे पास में इस तरीके से आ गया है। देखिए मैं थोड़ा रब कर देता हूँ, बिल्कुल आपको समझना है। तो देखिए ये मैं पूरा ही रब कर देता हूँ जिससे आपको पता चल जाएगा। हाँ, तो ये हमारे पास में इस तरीके से आपने देखा, तो मैंने यहाँ लिख दिया बेटा, इसको देखते हैं। यहाँ पे मैंने कहा कि जो हमारे पास में, ए, हमारे पास में वी वन स्क्वायर अपॉन में वी टू स्क्वायर, तो ये किसके बराबर आया था, ये आया था एम टू ओवर में एम वन के। किसके बराबर आया था, एम टू ओवर में एम वन के। ये हमारे पास में आ गया। अगर मैं बात करता हूँ वी वन अपॉन में वी टू, तो ये आ जाएगा स्क्वायर रूट, क्या आ जाएगा, एम टू ओवर में M one. This is, this is the equation number first. अब मैं आपसे बात कर देता हूँ कि इसकी लीनियर मोमेंटम की मैं बात कर देता हूँ। तो linear momentum of body one, तो हमारे पास में क्या रहेगा, पी वन बराबर M one V one, okay. P two बराबर क्या रहेगा, एम टू वी टू। तो ये आ गया हमारे पास में। अ, जब इस तरीके से आपने इसको देख लिया, बड़ा ही सिंपल और इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, थोड़ा सा ध्यान ही रखना है, बस ध्यान से करना है। तो आपने जब ये इस तरीके से यहाँ से कर लिया तो आपको क्या रेशियो निकालना है, पी वन ओवर में P two which is equal to, आपने क्या काम किया, एम वन ओवर में ये कर दिया है, एम वन ओवर में एम टू इधर ले लिया, और वी वन ओवर में वी टू की वैल्यू क्या डाल दी है आपने, एम टू ओवर में एम वन, ये वैल्यू डाल दी है। जब इसको इधर ले जाओगे पी वन ओवर में पी टू, जब इधर ले जाओगे इसको तो ये आ जाएगा एम वन। देखिए ये अंदर जाएगा, स्क्वायर रूट हो जाएगा, तो मैं इसको M one square M two over में ये आ जाएगा हमारे पास में M two square M one, क्या आ जाएगा एम वन। तो इस एम वन से ये एम वन कैंसिल आउट हो गया, एम टू से ये कैंसिल आउट हो जाएगा। तो हमारे पास में जो रिजल्ट आएगा, रिजल्ट क्या आएगा वो चेक कीजिए। रिजल्ट हमारे पास में क्या आएगा, हमारे पास में जो रिजल्ट आ जाएगा वो आ जाएगा This is my result, P one over में P two which is equal to root क्या हो जाएगा एम वन ओवर में M two. This is the option first is correct answer here. क्या रहेगा, option first is correct answer. देख लीजिए, किसी को कोई डाउट हो, बड़ा ही सिंपल क्वेश्चन है। एक और हमारे पास में इस तरीके से क्वेश्चन आ गया है कि क्वेश्चन कह रहा है कि हमारे पास में ये क्वेश्चन कह रहा है इसको मैच द कॉलम, आपको मैच करना है कॉलम को कि किस तरीके से आपको मैच करना है। कॉलम आपके पास है तो देखिए कॉलम आपको पता है कि किस तरीके से एक क्वेश्चन है, इसको मैच करना है। मैच मैं आपके यहीं कर दे कर देता हूँ। वन अर्ग, अर्ग, अर्ग जो चीज़ है हमारे पास में ये पावर है, पावर की यूनिट है one erg. One erg is equal to कितना होता है, वन अर्ग इज इक्वल टू रहता है ten raise to power minus seven joule. क्या रहता है, ten raise to power minus seven joule. One kilo watt hour बराबर क्या रहता है, अगर मैं ये बात करूं वन किलो वाट आवर हमारे पास में रहेगा तो वन किलो वाट आवर हमारे पास में रहेगा, this is the third, three point six into ten raise to power minus thirty, three point three point six into ten raise to power minus six joule. One calorie is equal to क्या रहेगा, four point one eight six joule रहेगा। और वन इलेक्ट्रॉन बराबर क्या रहेगा, one point six into ten raise to power minus nineteen क्या रहेगा, जूल रहेगा। अगर मैं बात करता हूँ आपसे अर्ग की, किसकी मैं बात करता हूँ, अर्ग। अर्ग किसके बराबर रहेगा, ten raise to power minus seven joule के बराबर रहेगा। वन किलो वाट आवर ये बराबर रहेगा three point six into ten raise to power six joule के रहेगा। वन कैलोरी अगर मैं बात करता हूँ, कैलोरी हमारे किसके बराबर रहेगा, ये रहेगा four point one, this is the point, four point one eight six joule ये रहेगा। और वन इलेक्ट्रॉन वोल्ट किसके बराबर रहेगा, one point six into ten raise to power minus nineteen joule के बराबर रहेगा। क्या रहेगा, नाइनटीन जूल रहेगी, ठीक है। ये सारी चीज़ें ये आपको आती हैं, ये सारी चीज़ मैंने आपको आ, आ, कराई हैं। सारी चीज़ों को मैंने आपको थ्योरी की क्लास जब मैंने ली थी तो सभी चीज़ आपसे डिस्कस की थी, क्योंकि ये सारी चीज़ वॉट रहती है, अर्ग हमारे सी जी एस यूनिट है, इसलिए इन सभी को आप उसमें आप निकाल सकते हो, तो देर इज़ नो प्रॉब्लम, ये सभी को आती होंगी, ठीक है।
नहीं आती है तो आप मुझे कमेंट करके बता दीजिए, मैं इनको सॉल्व भी कर दूंगा कि किस बराबर क्या रहता है। देखिए बड़ा ही सिंपल है, वन किलो वाट आवर, आप वन किलो को कन्वर्ट कर दीजिए, वाट हमारे पास में है तो आप देखिए कितना आता है। देखो एक मैं करके दिखाता हूँ, अर्क तो समय पता है, रिलेशन है हमारे पास में, ठीक है, और ये इलेक्ट्रॉन वोल्ट का भी पता है, अगर मैं कैलोरी भी है और मैं इस तरीके से एक आपको करके दिखा देता हूँ। देखिए one kilo watt sorry watt hour, ठीक है, इसको रब करके दोबारा लिखते हैं, ठीक है, ये है हमारे पास में वन, वन किलो वाट आवर। तो ये हमारे पास में क्वेश्चन है, तो आप इसको बड़े इजीली कर सकते हो। वन किलो का मतलब है वन थाउजेंड, ठीक है, आ गया एक किलो का मतलब हो गया एक, एक हज़ार, और इन टू में आवर का मतलब हो गया छत्तीस सौ, क्या आ गया छत्तीस सौ सेकेंड, ठीक है, क्या आ गया छत्तीस सौ सेकेंड हमारे पास में आ जाएगा। आप इसको करिए छत्तीस इंटू में ten raise to power five, और आप इसको कर सकते हो three point six into ten raise to power के ये आपका क्या आ जाएगा टेन रेज टू पावर कितना सिक्स, तो ये आ गया थ्री पॉइंट सिक्स जूल, तो ये क्या आ जाएगा जूल के अंदर आ जाएगा। तो ऐसे आप कर सकते हो। ये कहता है कि mod A plus B equal to mod A minus B, prove that the vector A and B are mutually perpendicular, ठीक है। ये कह रहा है कि आपको दो वेक्टर हैं A plus B and A minus B, prove that the vector A and B are mutually perpendicular, it means A is perpendicular to B और B is perpendicular to A. तो इसको बड़ा ही सिंपल है, जब आप प्रूव करोगे तो आपने लिख दिया mod A plus B is equal to mod A minus B, this is the question. Squaring both side आप कर दोगे तो ये आ जाएगा, मैं इसका डायरेक्ट स्क्वायर कर रहा हूँ, इसका स्क्वायर इस तरीके से होता है ए डॉट ए प्लस, अगर मैं बात कर देता हूँ B dot B is equal to two, नहीं sorry plus two A dot B, क्योंकि ए प्लस बी अगर इसका स्क्वायर करते हो A dot A square plus B square plus two A B which is equal to आपके पास में ये आता है A dot A plus B dot B minus two minus two A dot B. तो इक्वल एंड अपोजिट है तो ये कैंसिल आउट हो जाते हैं। तो हमारे पास इसको इधर ले आइए तो ये आ जाएगा two A dot B plus two A dot B equal to zero. तो आपने इसको कर दिया सिंपली फॉर्म में आ गया, ये आंसर बड़ा ही सिंपल है, ठीक है। जब इसको स्क्वायर किया है तो आपने ये कह दिया फोर ए, ठीक है, इस पर वेक्टर आ जाता है क्योंकि वेक्टर फॉर्म में ही है ना, ठीक है। तो ए डॉट बी बराबर जीरो, तो ए डॉट वेक्टर बराबर जीरो, तो this is A and B are perpendicular to each other. ये कह दिया A and B are perpendicular to each other, तो जीरो आपको प्रूव करना था। आपको पता है मैंने स्केलर एंड वेक्टर को बड़ी ईजिली तरीके से आपको पढ़ाया था कि जब दो वेक्टर का आपस में स्केलर प्रोडक्ट किया जाता है तो स्केलर रिजल्ट आता है, ठीक है। आपको मैंने बताया था, देखो A vector dot A vector करते हैं तो ये ए स्क्वायर आता है और इसको बड़ी ही आसानी से ए डॉट ए हम लिख सकते हैं, मतलब इस तरीके से हम इसको लिख सकते हैं। समझ में आ गया। और हम इस तरीके से ये भी रहता है, आपको पता है ए डॉट बी बराबर क्या रहता है, बी डॉट ए। ये भी एक प्रॉपर्टी है वेक्टर की। ये सारी चीज़ मैंने आपको डिस्कस कर रखी है आपके साथ में। Which of the following is a physical quantity that has a magnitude but no direction. तो ये हमारे पास में डेफिनेशन है हमारे पास में स्केलर की। स्केलर प्रोडक्ट क्या होता है, इस अगर मैं स्केलर क्वांटिटी कहता हूँ, scalar quantity are those quantity which have only magnitude no direction. क्या होता है, which have magnitude no direction. अगर वो कहता है कि that has magnitude as well as direction तो क्या होता, वेक्टर होता है। लेकिन यहाँ पर जो करेक्ट ऑप्शन है वो D is the correct option है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, identify the following quantities as a scalar और वेक्टर। हमें आइडेंटिफाई करना है कि नीचे दिए हुए कौन कौन से कौन स्केलर है कौन वेक्टर है। ये कहता है mass of an object, mass is a scalar quantity. Mass क्या चीज़ है हमारे पास में, मास स्केलर क्वांटिटी हो गया। The number of leaves on a tree, एक नंबर है, नंबर हमारे पास में नंबर ऑफ लीव्स की मैं बात कर रहा हूँ, तो ये भी हमारे पास में क्या चीज़ है, स्केलर क्वांटिटी है, क्योंकि एक नंबर है, नंबर हमारे पास में एक नंबर ही होता है। एंड विंड एंड वेलोसिटी, तो ये हमारे पास में क्या चीज़ है, वेलोसिटी क्या चीज़ है, एक वेक्टर क्वांटिटी, क्या चीज़ है, वेक्टर क्वांटिटी है। तो ऑप्शन में S S scalar scalar vector ढूंढिए, तो option C is the correct answer, scalar scalar vector. Which of the following is an example of vector quantity. ये कह रहा है निम्न में से कौन एक वेक्टर क्वांटिटी का एग्जाम्पल है। तो आप देखिए temperature is a scalar quantity, velocity is a vector quantity, volume is a scalar quantity, mass is a scalar quantity. So option B is the correct answer. The dimension of the kinetic energy, यहाँ पे डायमेंशनल फार्मूला आपको निकालना है कि काइनेटिक एनर्जी का जो फार्मूला क्या होता है। देखिए आपको मैंने बिल्कुल उस जब पढ़ाया था स्टार्टिंग में बिल्कुल कराया था, काइनेटिक एनर्जी जो होती है वो क्या रहती है, वर्क के बराबर रहती है, और वर्क होता है फोर्स इनटू में डिस्प्लेसमेंट। ये चीज़ है। अगर मैं डायमेंशनल, अ, फार्मूला के की मैं बात कर रहा हूँ तो हमारे पास में फोर्स का क्या रहता है, हमारे पास में फोर्स क्या रहता है बेटा, फोर्स रहता है एम ए, क्या रहता है, एम ए। तो इसको कहते हैं M L T minus two.
ठीक है, क्या रह गया, M L T minus two, ये फोर्स का आ गया, इन टू में एल, क्या आ गया, एल। ठीक है, तो काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, M L square T minus two, क्या रहेगा, M L square T minus two. तो देखिए हमारे पास में M L square T minus two, तो M L square T minus two, C is the correct answer here. इस तरीके से आप बना सकते हो। Which of the following pair has the same dimension, आप वो बात कर रहा है कि इसमें सेम डायमेंशन क्या है, तो ये सारी चीज़ आपको मैंने डायमेंशनल फार्मूला बता रखे हैं। तो ये मैंने आपको आपके वीडियो के अंदर भी कराया था, आपने लेक्चर लिया था। तो impulse and momentum has the same dimension, ठीक है। इम्पल्स एंड इम्पल्स क्या चीज़ है, एक, एक तरीके का फोर्स ही तो है। इम्पल्स क्या होता है, फोर्स होता है, और मोमेंट। तो ये हमारे पास में आप देख लीजिए, इम्पल्स और momentum has the same dimensional formula, आप चेक कर सकते हो। अब मैं एक और बड़ा ही अच्छी प्रॉब्लम लेकर आया हूँ। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिए, ये कहता है if force F, W work and velocity V are taken as fundamental quantities. ये क्या चीज़ है, ये फंडामेंटल क्वांटिटीज हो गई हैं। What is the dimensional formula of time T. तो इनके बेसिस पे, एफ डब्ल्यू वी के बेसिस पे हमें क्या निकालना है, टी का डायमेंशनल फार्मूला हमें आपके साथ में क्या करना है, शेयर करना है। तो देखिए आपको बिल्कुल सिंपल उसमें पता होना चाहिए कि फोर्स एंड वेलोसिटी की बात कर रहा हूँ मैं। तो सबसे पहले आपको क्या हो गया, वर्क के बारे में पता चला। वर्क क्या होता है, फोर्स होता है। क्या होता है हमारे पास में, फोर्स हो गया, और इनटू में डिस्प्लेसमेंट। ठीक है, क्या चीज़ है, डिस्प्लेसमेंट की मैं बात कर रहा हूँ। क्या इसकी मैं बात कर रहा हूँ, डिस्प्लेसमेंट की। अब आपको पता है डिस्प्लेसमेंट जो है, दिस इज द डिस्प्लेसमेंट, ये क्या होता है, वेलोसिटी ओवर में टाइम पीरियड होता है। क्या रहता है, वेलोसिटी ओवर में टाइम पीरियड रहता है। क्या चीज़ रहती है, मैं फिर कह देता हूँ, वेलोसिटी ओवर में टाइम पीरियड रहता है। तो ये केस आपको यहाँ से पता चल गया। अगर मैं ये कहना चाहूँ कि यहाँ से ये, सॉरी मैं गलत कर गया था, सॉरी सॉरी, डिस्प्लेसमेंट की अगर मैं बात करूँ तो आपको पता है वेलोसिटी, वेलोसिटी ओवर में क्या चीज़ है, एस ओवर में टी। एस क्या चीज़ है, डिस्प्लेसमेंट, और क्या चीज़ है, टी है। अगर यहाँ से एस निकालूँ तो मेरा क्या आ जाएगा, वी टी आ जाएगा, वेलोसिटी इंटू में टाइम। तो देखिए W equal to F into में वी इंटू में टी। आपको क्या निकालना, टी निकालना है। तो W ओवर में क्या आ जाएगा, एफ इंटू में वी। तो ये डायमेंशनल फॉर्मूला क्या बनेगा, W F inverse V inverse. क्या बनेगा? F inverse V inverse. तो ये हमें है कहीं पे इस तरीके से W F inverse V V inverse. So D is the correct answer here. क्या आ जाएगा? D is the correct answer. देख, दोबारा देख लीजिए, वर्क डन किसके बराबर, फोर्स इनटू में डिस्प्लेसमेंट। वेलोसिटी क्या होती है? डिस्प्लेसमेंट अपॉन में टाइम, और डिस्प्लेसमेंट एस बराबर वी टी आ जाएगा। यहाँ पर एस की जगह पर वी टी की आपने वैल्यू रखती है और वैल्यू रखते ही यहाँ से टी और इसको रिवर्स पहुँचा के ऊपर ले गए, तो F W F inverse V inverse, this is the correct answer here. In SI system the fundamental units are, अगर मैं बात करता हूँ फंडामेंटल यूनिट्स की, तो फंडामेंटल यूनिट्स की अगर मैं बात करता हूँ तो फंडा यूनिट, यूनिट मैं, यूनिट की मैंने बात की थी, तो मैंने आपको पढ़ाया था कि ये हमारे पास में क्या रहती हैं, सेवन तरीके की रहती हैं। देखिए B is the correct answer. आप देखिए क्यों है, आपको मीटर होता है, मीटर को किस में हम मेजर करते हैं, एल, एल हमारा हो गया, किलोग्राम को केजी में करते हैं, सेकंड हो गया हमें जिसको टाइम के साथ करते हैं, कूलाम हमारे पास में चार्ज हो गया, केल्विन हो गया, मोल हो गया एंड कैंडला। तो ये हमारे पास में in the SI system the fundamental units are. लेकिन अगर यहाँ पे देखा, यहाँ कूलाम की जगह क्या है, इन एम्पियर दे दिया, एम्पियर होता ही नहीं है, क्योंकि जब हम करंट की बात करते हैं तो करंट हमारे पास में क्या रहता है, क्यू ओवर में टी रहता है, ठीक है, क्या रहता है, क्यू ओवर में टी रहता है। तो हम इसको क्या निकालते हैं, क्यू करंट की जो यूनिट है, डायमेंशन, अगर मैं यूनिट की मैं बात करता हूँ तो ये चार्ज ओवर में क्या आता है, सेकंड आता है, सेकंड आता है, जिसको हम क्या कह देते हैं, एम्पियर कह देते हैं, ठीक है। और सी बराबर क्या आता है, ए, ए टी आता है हमारे पास में, क्या आता है, ए टी। तो डायमेंशनल फार्मूला इस तरीके से हम निकालते हैं, ऐसे नहीं निकालते कि हमारे पास में क्या है। यहाँ पर एम्पियर आने के कारण ये नहीं हो सकता, इसमें मीटर न्यूटन आ गया, न्यूटन के कारण ये नहीं हो सकता। इसमें अगर मैं बात कर देता हूँ फिर एम्पियर आ गया और लक्स आ गया, इसलिए यहाँ पे ये नहीं हो सकता। Option B is the correct answer. Electron volt is a unit of, electron volt किसकी यूनिट है, अभी मैंने बताया था आपको वन ई बी बराबर आपको बताया था one point six into ten raise to power minus nineteen joule था। तो जूल हमारे पास में क्या है, पोटेंशियल डिफरेंस या एनर्जी, एनर्जी की क्या चीज़ है, ये यूनिट है। तो option C is the correct answer here. अब मैं बात करता हूँ, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपसे, ये कह रहा है the damping force on an oscillatory oscillator, the damping force on an oscillator is directly proportional to velocity. तो the unit of the constant, uh, constant a proportionality R. तो हमें यहाँ पे प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट निकालना। देखिए अरे बड़ा ही सिंपल है, मैथमेटिकल लगाइए। वो कहता है कि फोर्स जो है, क्या चीज़ है, फोर्स जो है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है किसके, वेलोसिटी के। तो F is equal to K, K is the proportionality constant. तो हमारे पास में ये आ जाएगा, तो मुझे कांस्टेंट की वैल्यू निकालनी है, तो ये आ जाएगा फोर्स अपॉन में क्या आ गया वी। फोर्स का क्या रहता है हमारे पास में, न्यूटन मीटर, न्यूटन हो गया, न्यूटन अपॉन में वी की वेलोसिटी क्या होती है हमारे पास में रहती है मीटर, मीटर पर सेकंड, ठीक है, मीटर पर सेकंड। और अगर मैं न्यूटन को क्या लिख सकता हूँ, किलोग्राम। ये न्यूटन क्या होता है, न्यूटन रहता है M G M A, M A हो गया फोर्स, फोर्स बोल दे, बोल दिया फोर्स, फोर्स हमारे पास में क्या रहता है, फोर्स रहता है एम ए। एम को क्या लिख दिया, किलोग्राम। ए क्या चीज़ है, एक्सेलरेशन। एक्सेलरेशन हमारे पास में क्या होता है, एम ओवर में एस स्क्वायर, ठीक है, metre per second square, metre per second, metre per second से मीटर पर सेकंड हो गया, तो ये आ गया किलोग्राम सेकंड इनवर्स। क्या हो गया, kilogram second inverse. So option C is the correct answer. क्या आ जाएगा, option C is the correct answer. ये होती है डायमेंशन ऑफ द स्ट्रेस। किसकी मैं बात करता हूँ, dimension of the stress. Stress क्या होता है हमारे पास में, स्ट्रेस होता है स्ट्रेस, ये मैंने पढ़ाया था अभी लास्ट लेक्चर में, स्ट्रेस। तो स्ट्रेस होता है फोर्स अपॉन में एरिया। क्या होता है, फोर्स अपॉन में एरिया। तो अगर मैं बात करता हूँ तो फोर्स अपॉन में एरिया हमारे पास में हो गया, तो ये प्रेशर ही है एक तरीके से, फोर्स अपॉन में एरिया। तो फोर्स का अगर क्या होता है, M L T minus two upon में एल स्क्वायर, तो इसकी वो वैल्यू आ जाएगी M L minus one T minus two, तो ये M L minus one T minus two, तो option D is the correct answer here. The SI unit of force आपको पता है, अभी मैं गा रहा हूँ, SI unit of force is newton. Simple है, हमारे पास में न्यूटन क्या रहेगा, फोर्स की यूनिट है। ये कहता है आ, a six K G object is subject to the three forces. हमारे पास में थ्री फोर्सेज हैं, F one, F two and F three. तो क्वेश्चन बनता है फाइंड द एक्सेलरेशन। बड़ा ही सिंपल क्वेश्चन है, ये वेक्टर के वहाँ से हमने लिया गया है। तो देखिए सबसे पहले आपको रिजल्टेंट फोर्स पता होना चाहिए। रिजल्टेंट फोर्स क्या हो गया, F one plus F two plus F three. Okay, तो एफ इज इक्वल टू, सभी को आई आई को कैलकुलेट कर दीजिए, ट्वेंटी प्लस एट प्लस टू कितना हो गया, थर्टी आई हमारे पास में हो गया। ओके, अब आप हमारे पास में देखिए ये क्या हो जाएगा, ये आ गया फिफ्टी जे, ये फिफ्टी जे, ये आ गया थर्टी, थर्टी माइनस फिफ्टी कितना हो गया हमारे पास में।
ट्वेंटी, माइनस के ट्वेंटी, माइनस के ट्वेंटी में से टू गया तो कितना हो गया, माइनस एटीन जे। क्या हो गया, एटीन जे। ये एफ की वैल्यू है, एफ बराबर क्या होता है, एम ए रहता है, एम ए रहता है। ए ए अगर मैं बात करूँ thirty I G minus eighteen J और ए एम के बराबर क्या दे रखा बेटा, एम के बराबर दे दिया है यहाँ पे सिक्स। तो सिक्स जब ये दे दिया तो सिक्स से ये कितना बार गया, फाइव बार गया, ये थ्री बार गया। तो एक्सेलरेशन जो हमारे पास में एक्सेलरेशन आ जाएगा five I minus three J. देखिए five I minus three J, five I minus three J, option B is the correct answer here. Next देखिए, the dimensional formula of angular velocity. Angular velocity का जो डायमेंशनल फार्मूला होता है वो क्या होता है, ये चीज़ आपको पता ही है, आपको बड़ा ही सिंपल है, ये आपको पता है। एंगुलर वेलोसिटी क्या रहती है सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए। Omega is the angular velocity which is equal to two pi nu, और omega is equal to two pi over में क्या आ गया, टी, क्योंकि न्यू इज इक्वल टू क्या होता है, वन ओवर में टी रहता है। क्या रहता है, टी रहता है। तो अगर मैं डायमेंशनल फार्मूला ऑफ ओमेगा की मैं बात कर रहा हूँ, मतलब एंगुलर वेलोसिटी की मैं बात कर रहा हूँ, two pi is the constant, तो हमारे पास में रहेगा एम जीरो एल जीरो, तो वन ओवर में टी है तो क्या रहेगा, टी इनवर्स। तो option, option D is the correct answer here. क्या चीज़ है, option D is the correct answer here. Next question देखिए, which of the following is equal with newton metre. कि हमारे पास में ये कह रहा है कि न्यूटन मीटर किसके बराबर होता है, तो न्यूटन मीटर किसके बराबर रहता है, जूल के बराबर रहता है। जूल क्या है, वर्क है हमारे पास में, क्या चीज़ है, वर्क की मैं बात करता हूँ। Which of the following has the dimension, dimension of pressure, dimension of which of the following has the dimension of pressure. तो हमारे पास प्रेशर क्या रहता है, प्रेशर रहता है फोर्स अपॉन में एरिया। और अगर मैं इसके डायमेंशनल फार्मूला की बात कर देता हूँ, M L T minus two upon में एल स्क्वायर, तो ये ऊपर जाएगा M L minus one T minus two is the correct answer. M L minus one T minus two, it means B is the correct answer of this question. Which of the following has the dimension of pressure, अभी जस्ट एक क्वेश्चन रिपीट हो गया है, तो M L minus one T minus two is the correct answer of this question. ये कहता है अ क्वांटिटी ऑफ वर्क, ये कहता है कि वन जूल, तो डब्लू बराबर आपको गिवन है बेटा, डब्लू बराबर है वन थाउजेंड जूल। क्या है, वन थाउजेंड जूल। टाइम दे रखा है आपको क्या है, टू सेकेंड। क्या चीज़ है, टू सेकेंड। तो पावर आपको निकालनी है, आपको निकालनी है वन थाउजेंड बाई टू, This is cancel out, तो ये आ गया 500। तो 500 watt is the correct answer of this question. ये कहता है a body of mass 10 K G moving at the height of 2 metre. एक बॉडी है जिसका मास 10 किलोग्राम है, वो मूव कर रखी है दस टू मीटर हाइट तक, ऊंचाई तक, with uniform speed 2 metre per second. Total energy की बात कर रहा है। सबसे पहले इसमें बेटा पोटेंशियल एनर्जी निकालो। मैकेनिकल एनर्जी की बात कर रहा है एम जी एच। क्या है ये एम जी एच। एम क्या हो गया हमारे पास में 10 हो गया, जी कितना होता है 9.8 होता है, इंटू में हाइट क्या होगी 2 हो गई, कितना हो गया हमारे पास में 2 होगी। तो इस तरीके से जब आपने ये देखा तो पोटेंशियल एनर्जी आपकी आ जाएगी 196 जूल। कितना आ गया 196। काइनेटिक एनर्जी आपकी क्या होती है हाफ एम वी स्क्वायर, तो हाफ इंटू में 10 और वी आपको पता है 2 स्क्वायर, क्या चीज़ है 2 स्क्वायर। इससे ये 2 से 2 कैंसिल आउट हो गया, क्या आ गया 20 आ गया। तो काइने मैकेनिकल एनर्जी की वो बात कर रहा था। मैकेनिकल एनर्जी होती है potential energy sum of kinetic energy, kinetic energy. तो मैकेनिकल एनर्जी आपकी कितनी हो जाएगी, इन दोनों को अगर ऐड किया जाए कितना कितना आया था हमारे पास में 196 प्लस 20 तो, अ, 216 क्या हो जाएगा 216 joule is the correct answer of this question. तो ये इस तरीके से मैंने आज आपको ये ऑप्शन टाइप के क्वेश्चन कराए हैं। ये सारे इसी तरीके से मैं आपको प्रैक्टिस कराता रहूँगा और सभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, जिससे और बच्चे हमारे चैनल से जुड़ सकें। Okay, thank you, bye bye.